नमस्कार, आप देख रहे हैं Rashtra Khabar और मैं हूँ आपके साथ सोनू पांडे। कहीं जीत का जश्न तो कहीं हार की लकीरें, उड़ रहे गुलाल, बज रहे ढोल नगाड़े। राजस्थान पंचायती राज चुनाव के परिणाम के बाद जनता द्वारा चुने सरपंचों में खुशी की लहर है। चारों ओर जहाँ जीते हुए सरपंचों में खुशी का माहौल है, वहीं कार्यकर्ता अपने अंदाज में खुशी का इजहार करने में लगे हुए हैं। इस खुशी में चार चाँद लगाने के लिए Rashtra Khabar की टीम धरातल पर पहुँची और जानना चाहा कि क्या होंगे सरपंच के गाँव के विकास के वादे और किसे देंगे जीत का श्रेय, क्योंकि जनता ने चुना है गाँव का मुखिया, जनता ने बनाई है गाँव की सरकार।
नमस्कार, Rashtra Khabar की टीम आज ग्राम पंचायत पारी पहुँची है। आज हमारे साथ युवा सरपंच अंबालाल जी गुर्जर आए हुए हैं। जानना चाहते हैं क्या मुद्दे थे, क्या मसले थे, किन मुद्दों को लेकर चुनाव मैदान में उतरे थे। जब चुनाव मैदान का दौर था, जनता से वादे किए थे, क्या वो पूरे करवाएँगे? जानते हैं इनकी जुबानी। सबसे पहले अंबालाल जी, स्वागत है, नमस्कार।
नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन। हमारे जो ग्राम पंचायत में पधारे हैं, इसके लिए मैं बहुत बहुत तहे दिल से आपका कोटि कोटि नमन और तहे दिल से आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब हम चुनाव मैदान में उतरे थे उस समय काफ़ी समस्या हमारे सामने जनता के बीच में आई थी और उसके लिए ये बड़े बड़े मुद्दे थे कि कई वर्षों से लोगों के विकास में बहुत पिछड़ा हुआ ग्राम पंचायत। इसमें क्या हुआ कि जनता को सबसे पहले समस्या आती है पानी की, पानी जैसे सड़क, नालियों का और बिजली की, ये बड़ा मुद्दा था। और जनता ने जो पहले पूर्व में रहे सरपंच, उन्होंने भी कई वादे किए हुए थे, वो वादे पूरे नहीं होने के कारण हमारे को भी बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ा। इसके लिए जनता ने हमारे को विश्वास पे कहा कि यदि एक बार मैं का मेरे को देख लो और यदि विकास में कोई कमी नहीं छोड़ूँगा। मेरा एक प्रयास रहेगा कि इसको स्वच्छ भारत की तरह और स्वच्छ ग्राम पंचायत जिले में प्रथम ग्राम पंचायत बनाने का लक्ष्य भी मैंने रखा है।
सरपंच साहब पार, पारी ग्राम पंचायत की बात करें यहाँ विकास कुछ नजर नहीं आ रहा। ऐसा क्या कारण रहा कि सरपंच बहुत बने हैं किसी भी जनप्रतिनिधि ने आवाज नहीं उठाई ना कोई विकास करवाया ऐसा क्या कारण रहा?
इसका कारण यह रहा कि सर यहाँ लोग बहुत मतलब ये शिक्षा की कमी है।
बिल्कुल।
यहाँ पहला काम ये शिक्षा की कमी होने के कारण लोग जागरूक नहीं हैं और इस चीज़ को नहीं समझ पाए कि विकास क्यों नहीं हो रहा है, किस कारण से नहीं हो रहा है। ये लोगों को समझने के लिए काफ़ी टाइम लग रहा है। इसके लिए अब हम जो युवा हैं और युवाओं का साथ हैं और अब हम जो विकास की जो डोर थामे हैं इसके लिए हम अच्छा प्रयास करेंगे और कुछ नया मोड़ लाएंगे।
सरपंच साहब माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र जी मोदी भारत स्वच्छ मिशन के तहत उन्होंने बहुत प्रोग्राम किए हैं हर ग्राम पंचायत में चल भी रहा है।
चल भी रहा है।
परंतु पारी ग्राम पंचायत की बात करूं या भारत स्वच्छ मिशन की धज्जियां उड़ती दिख रही है क्या कारण रहा कि भारत स्वच्छ मिशन में आम आदमी जागरूक नहीं है ऐसा क्या कारण रहा और आपके क्या प्रयास होंगे?
पहले से सर क्या है कि कुछ लोग अपने निजी स्वार्थ के लिए अपने विकास ग्राम पंचायत के विकास की ओर ध्यान नहीं देने के कारण और यहाँ लोग ज़्यादा शिक्षित नहीं होने के सबसे बड़ा पहला कारण ये है कि यहाँ शिक्षा नहीं होने के कारण लोग इसको विकास की ओर ध्यान नहीं दिया गया। और यहाँ अब जो है विकास की बात और जनता को विकास के लिए हमारे को इसमें खरा उतरने की पूरा प्रयास करेंगे।
ठीक है। नहीं सरपंच साहब युवाओं के लिए क्या रोजगार के संसाधन है आपकी ग्राम पंचायत में और आपके क्या प्रयास होंगे?
सर युवाओं के लिए हम ये कोशिश करें विसा पूरा प्रयत्न करेंगे कि यहाँ रोज़गार दिलाने के लिए युवाओं को हम हर योजना से उसको जोड़ने का प्रयास करेंगे।
बिल्कुल। सरपंच साहब जैसे शिक्षा पे बात करना चाहूँगा कहते हैं ना शिक्षा का ज्ञान सबसे बड़ा ज्ञान माना गया है। अब आपकी ग्राम पंचायत में शिक्षा का स्तर क्या है और शिक्षा को आगे बढ़ाने के आपके क्या प्रयास होंगे?
सर यहाँ सबसे बड़े शिक्षा का कमज़ोर होने का कारण यह है कि यहाँ एग्रीकल्चर से लोग ज़्यादा जुड़े हुए हैं और जो पहले से ही खेती बाड़ी से ज़्यादा लगाव है हर परिवार को। यहाँ पहले से ही कोई शिक्षा की कमी और जो गवर्नमेंट सर्वेंट नहीं होने के कारण इसके लिए अपनी पीढ़ी दर पीढ़ी कमज़ोर शिक्षा से कमज़ोर होती जा रही है। इसके लिए सबसे बड़ी समस्या ये हो रही है और अपन प्रयास करेंगे कि हर बच्चे को हर बालिका को शिक्षा से जोड़ने का प्रयास करेंगे।
सरपंच साहब आप प्रयास कर रहे हो राज्य में सरकार है अशोक गहलोत कांग्रेस सरकार। उन्होंने कहा है कि इस बार अनपढ़ भी सरपंच बनेंगे और बने भी हैं।
बने भी हैं।
क्या ये फैसला आप सही मानते हो?
ये अनपढ़ की जो बात आती है, ये अनपढ़ के लिए सर मैं सही नहीं मानता हूँ।
बिल्कुल।
क्यों कि यदि अनपढ़ सरपंच बनेगा, उसको ये मालूम नहीं होगा कि विकास कैसे किया जाए और किस तरीके से किया जाए।
बिल्कुल।
इस चीज़ में वो अच्छी बात नहीं है। उन्होंने जो फैसला लिया उसको मान्य है, लेकिन गहलोत साहब को ये होना चाहिए कि शिक्षा कम से कम टेंथ क्लास होनी बहुत अनिवार्य है सरपंच के लिए।
सरपंच साहब, मेरा ये निजी सवाल है आपसे, सरकार एक सरपंच को मानदेय के रूप में, वेतन नहीं मानदेय के रूप में पैंतीस सौ से चार हजार रुपये सैलरी दे रही है, क्या इससे सरपंच संतुष्ट है?
जी जी। नहीं सर,
आपके अनुसार कितना एक सरपंच का वेतन होना चाहिए?
मेरे हिसाब से सर जो सरपंच का एक वेतन होना चाहिए कम से कम सर देख लो आप बीस हज़ार रुपये
बीस हजार, जिससे वो अपनी जीविका चला सके।
जीविका चला सके, इसके लिए उसको कम से कम बीस हज़ार की उसकी मंथली होना बहुत ज़रूरी है।
सरपंच साहब, आपने भी देखा होगा युवा वर्ग आजकल नशे में बहुत लिप्त हो रहा है, आपके क्या प्रयास रहेंगे नशा मुक्त ग्राम पंचायत बनाने को?
सर हम इसको बिल्कुल इसकी एक कमेटी बनाएंगे और नशे से दूर रखने के लिए युवाओं को प्रोत्साहन करेंगे और अब उनको राय बताएंगे कि नशे से दूर रहने का प्रयास पूरा करेंगे। नशा युवाओं के लिए जीवन बहुत खतरे में होता है, इसके लिए नशे से उसको दूर रखने का प्रयास करेंगे हम।
धन्यवाद अंबालाल जी हमारे चैनल में बात करने के लिए। आज हम ग्राम पंचायत पारी सरपंच अंबालाल जी गुर्जर के पास आए। इन्होंने बताया हमारा सपना है ग्राम पंचायत का चौमुखी विकास करवाना, जनता ने साथ दिया है तो विकास की गंगा बहेगी। देखते रहे Rashtra Khabar. मैं शंकर मंसारी, मेरे सहयोगी मनोज यादव।